Hello everyone and welcome to this very interesting class of phonetics, जो कि आपकी REET एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। और इस पूरी सीरीज़ को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है और मेरा ये मानना है कि अगर आप तीनों पार्ट्स देख लेते हैं, अच्छे से इसे समझ लेते हैं, तो शायद ही कोई क्वेश्चन ऐसा होगा जो आप REET एग्ज़ाम में नहीं कर पाए। आइए हम इस Phonetics क्लास की जर्नी को स्टार्ट करते हैं। तो बिना किसी देरी के हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और ये Phonetics क्लास में आज आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। कुछ वर्ड्स हम देखते हैं जो आप जनरली बोलते रहते हैं और सबसे पहला जो ये वर्ड है जिसे आप बोलते होंगे हेल्दी, जनरली हम हेल्दी ही सुनते हैं, लेकिन इसका pronunciation है हेल्थी। तो मैं यहाँ द की जगह थ प्रोनाउंस कर रहा हूँ। और ये वर्ड देखें आप, अगर आपने इसे पहली बार देखा है या आपने पहले सुना है इस वर्ड को, तो आप बोलते होंगे मोंक। तो ये मोंक वर्ड भी, इसका भी pronunciation गलत है, इसे बोला जाएगा मंक, इसे बोला जाता है मंक। अगर आप इसे ओफ बोलते हैं तो ये भी गलत है, क्योंकि इसे बोला जाता है ओव। और इसी तरीके से आप देखें, ये जनरली हम इसे स्मूथ बोल देते हैं, जो कि गलत है, इसे बोला जाता है स्मूथ, इसे स्मूथ बोला जाता है। और अगर यहाँ देखें, ये अगर आप पढ़ें बरी, तो इसे बरी नहीं पढ़ा जाता। आपने अगर जनरली सुना होगा बरी सुना होगा, लेकिन इसे बोला जाता है बेरी। तो इंग्लिश में जैसा लिखा जाता है वैसा बोला नहीं जाता। तो क्या अंतर है स्पेलिंग में और pronunciation में अंतर है। तो जैसा लिखा है वैसा हम बोलते नहीं हैं, इसीलिए हमें ज़रूरत पड़ी Phonetics की। Phonetics की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो फोनेटिक लैंग्वेज नहीं है, क्योंकि जैसे लिखी जाती है वैसी बोली नहीं जाती। आपके एग्ज़ाम में अगर एक क्वेश्चन आ जाता है कि इंग्लिश लैंग्वेज Phonetics लैंग्वेज है, इंग्लिश लैंग्वेज फोनेटिक लैंग्वेज नहीं है, तो उत्तर सही क्या होगा कि इंग्लिश लैंग्वेज फोनेटिक लैंग्वेज नहीं है। इसीलिए हमें सेपरेट टॉपिक के रूप में Phonetics को पढ़ना पड़ता है। देखिए, हिंदी में आप क्या करते हैं, जैसा ही लिखा है बिल्कुल वैसा ही बोला जाता है, लेकिन इंग्लिश में ऐसा नहीं है। कभी तो हम टी एच को द बोल देते हैं, कभी हम टी एच को थ बोल रहे हैं। तो इसीलिए हमें Phonetics को एक सेपरेट टॉपिक के रूप में पढ़ना पड़ता है। हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ ये देखिए, ये कुछ आपको सिंबल्स दिखाई दे रहे होंगे। हो सकता है कुछ लोगों ने इसे पढ़ रखा है अच्छे से, और कुछ लोगों के लिए ये बिल्कुल नए होंगे। और यही क्या है, कुछ फोनेमिक सिंबल्स हैं जिनकी हम लोग बात करने वाले हैं। अब हम आगे बढ़ें और यहाँ देखें, अगर वो सिंबल्स आपको नहीं पता तो शायद ये पढ़ना भी हमारे लिए क्या हो जाएगा, मुश्किल होने वाला है। अगर हमें वो सिंबल्स नहीं पता है तो ये पढ़ना भी हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। हम देखें, इस एक पिक्चर को देख रहे हैं, यहाँ कार है, तो हम जब यहाँ कार में इस ए लेटर की हम बात करें, यहाँ सभी जो है वो ए लेटर्स लिखे हुए हैं। जब मैं यहाँ कार बोलता हूँ तो यहाँ जो साउंड आ रही है इस ए लेटर की, वो आ रही है आ साउंड। एक ए जो आप लेटर देख रहे हैं उसकी साउंड आ रही है आ। अगर मैं यहाँ बोलता हूँ कैट, तो यहाँ साउंड आ रही है ए, और यहाँ बॉल में ओ साउंड आ रही है, यहाँ अगो में यहाँ अ साउंड है, और फेस में ए साउंड है, और यहाँ विलेज बोला जाता है इसे ई साउंड है। तो एक ए लेटर कितनी साउंड्स दे रहा है, ज़्यादा साउंड्स दे रहा है। तो इसका मतलब एक बात क्लियर हो जाती है कि जितने इंग्लिश में लेटर्स हैं साउंड्स उससे ज़्यादा है, ये क्लियर है। क्योंकि आप देखिए एक ए लेटर ही कितनी साउंड्स दे रहा है, तो इससे बात तो क्लियर होती है कि जितने लेटर्स हैं उससे ज़्यादा साउंड्स हैं। ए से जेड तक अगर हम लेटर्स की बात करते हैं पहले, तो 26 लेटर्स हैं, आप सब लोग जानते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ 26 लेटर्स हैं, ए टू जेड जो है वो 26 लेटर्स हैं। लेकिन हम कह रहे हैं साउंड्स, तो ये साउंड्स जो हैं वो कितनी है, 44 साउंड्स हैं। तो एक क्वेश्चन तो आपका ये बना कि इंग्लिश फोनेटिक लैंग्वेज नहीं है, इंग्लिश फोनेटिक लैंग्वेज नहीं है। इसी कारण से हम Phonetics को एक सेपरेट टॉपिक के रूप में पढ़ते हैं। और लेटर्स कितने हैं इंग्लिश में, 26 हैं। साउंड्स कितनी है इंग्लिश में, 44 साउंड्स हैं। ये इन साउंड्स को आप देख सकते हैं कि ये सारी 44 साउंड्स हैं, क्योंकि एक लेटर हमारा बहुत से साउंड्स, डिफरेंट साउंड्स दे सकता है। इसलिए ज़रूरत पड़ी कि कुछ सिंबल्स बनाए जाएं और इन सिंबल्स को कहा गया international phonetic alphabet. International phonetic alphabet इन्हें कहा गया। और हम देखें ये सारे जो सिंबल्स हैं ये साउंड के सिंबल्स हैं, जो 44 साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं वो लेटर्स, उन्हीं के ये सिंबल्स हम यहाँ पे देख रहे हैं। आपको बहुत से सिंबल्स जो हैं देखिए कुछ सिंबल्स तो ऐसे हैं जो बिल्कुल जैसे लेटर है वैसे ही साउंड है। अगर मैं यहाँ से इनकी बात करता हूँ तो आप इस सिंबल और इसकी साउंड को आप पहचान लेंगे, कोई ज़्यादा आपको डिफरेंस जो है वो नज़र नहीं आता है। अगर मैं ये साउंड की बात करता हूँ, मैं आपको एक बार बेसिक साउंड बता देता हूँ। बेसिक साउंड हम जैसे प बोल देते हैं इसको, लेकिन इसका एग्जैक्ट जो pronunciation है, एग्जैक्ट साउंड है, वो हम आगे करेंगे कि इसको किस तरीके से कुछ वॉइसलेस यहाँ साउंड्स होती है, कुछ वॉइस्ड साउंड्स होती है, उनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन एक जनरल साउंड मैं बता देता हूँ, जैसे हम इसको प बोल देते हैं, इसको ब बोल देते हैं, इसको ड बोल देते हैं, ट बोल देते हैं, तो जैसे ये लिखे गए हैं वैसे आप साउंड को बोल भी देते हैं। लेकिन कुछ साउंड्स ऐसी हैं जो थोड़ी सी डिफरेंट है, जो आपको यहाँ अलग सी दिखाई दे रही होगी। अगर ये मैं बात करूँ, अगर हम इन्हें डिवाइड करते हैं, ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ये सारी Vowel Sounds हैं। क्या है ये? Vowel Sounds. और ये Vowel Sounds कितनी है, यहाँ हम देखेंगे Vowel Sounds हैं ट्वेंटी, टोटल ट्वेंटी साउंड्स हैं जो Vowel Sounds हैं। और ये नीचे जो आपको दिखाई दे रही है ये Consonant sounds है, और Consonant sounds कितनी हैं? 24। हाँ, आपकी गणित तेज है तो आपने पता लगा लिया होगा कि 20 Vowel Sounds हैं तो 24 आपके Consonant sounds हैं रिमेनिंग। तो पहले हम Consonant sounds की यहाँ बात कर लेते हैं। आप देखो, ये आप पढ़ दोगे आसानी से, ये भी आप पढ़ दोगे, आपको पता है, और ये भी आपको पता है कि किस तरीके से ये ट साउंड है। अगर ये देखें तो ये ड साउंड है, ये क साउंड है, ये ग साउंड है। मैं आपको बिल्कुल बेसिक मोटे रूप से बता रहा हूँ कि ये साउंड्स किस तरीके से जनरली जो हम बेसिक रूप से बोलते हैं। हालांकि इनके डिटेल में जब हम जाएंगे तो मैं आपको बिल्कुल अच्छे से बताने वाला हूं कि इन साउंड का pronunciation कैसे होता है। तो बहुत सी साउंड्स है, जैसे ये भी आप पहचान लोगे, और बहुत सी ऐसी साउंड्स हैं जिनको आप आसानी से पहचान पा रहे हो। लेकिन ये जो साउंड्स हैं, कुछ आपको ये दिखाई दे रही है यहाँ, ये साउंड्स कुछ आपने देखी नहीं होगी पहले। तो बाकी साउंड्स तो ठीक है, कॉन्सोनेंट की 24 साउंड्स में से अगर मैं इन साउंड्स की बात करता हूं तो ये थोड़ा पहले आपने नहीं देख रखी होगी, बाकी साउंड्स आप आसानी से पहचान लेंगे। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि Consonant sounds में ज़्यादा साउंड्स पहचानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो आपको आती है, और जो साउंड्स पहचानने की ज़रूरत है वो ये रही, 1 2 3 4 5 6 7 8, सिर्फ 8 ही तो साउंड्स है जो आपको कॉन्सोनेंट्स में याद रखनी है, बाकी साउंड्स तो बिल्कुल लेटर की तरह ही होती है। तो ये तो आसान काम हो गया कि 8 साउंड्स में से हम अब बात करते हैं कि कौन-कौन सी कैसी कैसी साउंड्स हैं। ये जो साउंड है, इस साउंड को हम कह देते हैं ज साउंड, ज। आप पहले देख लीजिए, हम फिर वर्ड्स की तरफ भी आते हैं थोड़ा। ये ज साउंड है, जैसे हम जग में ज बोलते हैं, जग, ज साउंड है। और यहाँ देखें ये जो साउंड है ये है च साउंड। ये रंग बिरंगी आपको बिल्कुल यहाँ सिंबल्स दिख रहे होंगे ताकि आपको याद रह जाए। ज साउंड आपने देख ली, ये आपकी ज साउंड है। और दूसरी साउंड आप जो देख रहे हैं ये आपकी च साउंड है। ये देखें ये जो साउंड है, जैसे हम दिस दैट बोलते हैं, दिस बोला दैट बोला, तो ये द साउंड है। कौन सी साउंड है? The sound. आठ साउंड्स ही मैं याद करवा रहा हूं आपको, क्योंकि Consonant sounds में बाकी साउंड्स तो आप जानते हैं। ये है द साउंड, ये द साउंड है। और इसके साथ में जो येलो कलर में है ये है थ साउंड। कौन सी साउंड है? थ साउंड। इसको एक्चुअल में कैसे बोला जाता है वो हम आगे चलेंगे, लेकिन एक मोटे रूप से कैसे हम जनरली बोलते हैं, जैसे हम कोई वर्ड बोलते हैं, जैसे थम बोला है तो ये थ साउंड आप इसे समझ लें। और इसी तरीके से हम अगर इस साउंड की बात करते हैं तो ये साउंड है श साउंड। जैसे शुगर में हम बोलते हैं, हम शुगर में हमने बोला, जैसे हमने शिप में बोला या शीप में बोला, तो ये साउंड जो है वो है श साउंड। और इसी तरीके से इस साउंड को आप देख लीजिए, ये आपको अगर लेटर की बात करें तो जे जैसा दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ ये सिंबल जो है, ये सिंबल कैसा सिंबल है, इस सिंबल की जो साउंड है वो कैसी है, वो है य। य, जैसे हम यू में य बोलते हैं वो साउंड है ये य साउंड। और इसी तरीके से ये साउंड देखें, ये है ग साउंड। जैसे हम किंग, रिंग, डिंग, डोंग, ग ग साउंड जो बोलते हैं वो है। और ये देखिए आप थोड़ी सी डिफरेंट साउंड जो है य साउंड, य साउंड, जैसे विजन, विजन बोलते हैं हम, जैसे हम मेजर बोलते हैं, य य य साउंड है ये। तो आपने देखा विजन है या फिर प्लेजर है, तो ये जो साउंड है वो य साउंड है। ये आप समझ आ गई होगी आपको पहली साउंड। अगर मैं यहाँ इशारा करता हूँ तो ये है ज साउंड, बिल्कुल सही। और ये साउंड है च साउंड, बिल्कुल सही। तो ज च आपने पहचान ली है। और ये साउंड कौन सी है? द साउंड, बिल्कुल। और ये साउंड कौन सी है? थ साउंड। और ये ग साउंड, य, देन श। और ये जो इधर आपको दिखाई दे रही है लास्ट में, ये ग्रीन कलर में नीचे, ये है य साउंड। तो आपके कॉन्सोनेंट्स कंप्लीट हो चुके हैं इतनी जल्दी, क्योंकि आपको पता है कि जो 16 जो 16 जो रिमेनिंग है इसके बाद वाले हैं वो तो आप जानते हैं। आप देख लीजिए, इसे भी आप जानते हैं, इसे भी आप जानते हैं, ये भी जानते हैं, ये भी जानते हैं। कहीं ऐसा लगता है कि हमारे बिल्कुल जानकार है, आस पड़ोस में कहीं रहते हैं, इन्हें देखा हुआ है आपने, इन्हें भी देखा है, इन्हें भी देखा है, ये भी देखा है। और ये देखिए ये क साउंड है, ये ग साउंड है, और ये देखिए ज साउंड है, ये स साउंड है, ये व, ये फ साउंड, ये मन, और फिर ये न, और इसके बाद ह साउंड, और ये ल, र और फिर व साउंड। बाकी आठ जो है वो मैंने यहाँ बड़ी बड़ी आपको लिख के दिखा दी है। तो आपके 24 Consonant sounds जो है वो पूरी हो गई, आपको समझ आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं किस तरीके से इन्हीं आठ साउंड्स की मैं फिर से बात करता हूँ। बाकी तो आपको समझ आ गई, और इन आठ साउंड्स की हम बात करते हैं। ये देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, जीप लिखा है, ये ज है और ये ज हमने यहाँ लिख दिया इसका इस तरीके से। तो अगर मैं इसको फोनेमिक सिंबल के रूप में लिखूंगा तो मैं इसे लिखूंगा इस तरीके से ज। और ये देखें यहाँ ये क्या है, ये चेयर है, तो चेयर का च जो है वो देख लीजिए, आपको च भी समझ आ गया होगा। ये क्या लिखा है भाई, ये लिखा है दिस, तो दिस का ये द लिखा हुआ है, क्योंकि आपको आठ साउंड्स में ही तो तकलीफ थी, वो आठ साउंड्स हम लोग बता रहे हैं यहाँ पे। ये क्या लिखा है, ये थम लिखा है, तो ये हो गया यहाँ पे थ साउंड। एक बार वापस देख लेते हैं, ये क्या है, जीप, तो जीप का ये ज हो गया। ये क्या है, चेयर, चेयर का ये च साउंड हो गई। ये दिस, ये दिस का द सिंबल हो गया, और यहाँ थम का ये थ सिंबल हो गया। और इसी तरीके से हम देखें ये लिखा है शिप, तो ये शिप का श, श जो है, जो हम श इस तरीके से श साउंड बोलते हैं, वो ये साउंड है, ये श साउंड। और देखिए इसमें स में और श में डिफरेंस है, आपको पता चल ही गया होगा। ये शुगर हम बोलते हैं, जिस तरीके से शुगर बोला जाता है, तो ये श साउंड है। और आगे बढ़े तो ये देखें यू में य, य जो है ये य साउंड है। यहाँ ये किंग लिखा है, तो ये एन जी जो कौन सी साउंड दे रही है यहाँ, ये ंग साउंड यहाँ दे रही है किंग में। और ये देखें यहाँ विजन, तो विजन का ये य जो है ये रहा यहाँ य। तो ये आठ आपके कॉन्सोनेंट्स जो है वो हो चुके हैं। अब हम आगे बढ़े और इसे देखते हैं। ये अभी कॉन्सोनेंट का ही मामला चल रहा है थोड़ा, क्योंकि आपको अच्छे से जब ये समझ आ जाएगा तो मेरा मानना ये है कि एक बार इसे आप अगर अच्छे से देख रहे हैं तो शायद वापस आपको रिवीजन की ज़रूरत भी ना पड़े। ये देखिए यहाँ आप ट्राई करें कि ये जो साउंड है यहाँ लिखा है जज, तो जज जब लिखा है तो ये साउंड क्या आ रही है, ज साउंड, और ये भी क्या आ रही है, ज साउंड, तो दोनों ही ज ज साउंड आ रही है। आप हिंदी में लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, जज ज ज, तो दोनों ही साउंड ज की है। और ज साउंड के, ज साउंड को कैसे लिखा जाता है, ये इस तरीके से आप लिख देते हैं। आगे समझ, अब हम आगे बढ़ते हैं। ये क्या लिखा है, यहाँ लिखा है चेक, और चेक में क्या साउंड आ रही है, बिल्कुल च साउंड आ रही है। तो च साउंड कैसे है, ये रही आपकी च साउंड, ठीक है। और आगे बढ़े, ये क्या है भाई, ये है थिन, ये है थिन, तो कौन सी साउंड आ रही है, थ साउंड, बिल्कुल सही। थ साउंड को कैसे लिखेंगे, ये रही थ साउंड। और आगे क्या है, दैट, दैट में इस टी एच में कौन सी साउंड आ रही है, द साउंड आ रही है, तो इस द को कैसे लिखेंगे, ये इस तरीके से लिखेंगे, ये द।
अब इनकी ज़रूरत क्यों पड़ी है? क्योंकि हमें तो नहीं पता कि इसको मैं थैट बोलूं या दैट बोलूं, है ना। ये तो चलो आपने सुना हुआ शब्द है, कुछ ऐसे शब्द भी तो होंगे ना टी एच से जो स्टार्ट हो रहे हैं, आपको पता ही नहीं कैसे बोला जाता है उन्हें। तब हम डिक्शनरी खोलते हैं तो डिक्शनरी में क्या दिया होता है, सिंबल्स दिए होते हैं। तब आप phonetic transcription देखते हैं, अच्छा इसको थ बोला जाता है, इसको द बोला जाता है, तो आपका pronunciation क्लियर हो जाता है। तो अब ये देखें ये क्या है, विजन। तो विजन को कैसे बोलेंगे, इस तरीके से लिखेंगे। ये है सिंबल य का, और ये है यूथ। तो य, ये साउंड क्या आ रही है, य साउंड आ रही है, तो हमारा य तो ये है, ठीक है। और ये क्या है, थ, तो थ हम इस तरीके से लिख देंगे। ये बन गया य के साउंड और ये बन गई यहाँ थ के साउंड। ये क्या है, शीप। तो शीप में कौन सी साउंड आ रही है, श साउंड, और श साउंड आपको पता है इस तरीके से श साउंड है। और ये तो आपको पता ही है रिंग, और रिंग को कैसे लिखा जाता है, ये एन तो है, थोड़ा सा इसको ऐसे नीचे करके और लगा देते, सिंबल है, बहुत आसान है और सिंपल है। तो ये आपको आठ Consonant sounds का आपको पता चल चुका है। अब हम थोड़ी और कॉम्बिनेशन देखते हैं जो आपको आती होगी, बाकी 16 साउंड्स भी तो आपको आती है, उसको भी हम चेक कर लेते हैं कि ये Consonant sounds हमारी पूरी कर लेंगे इस तरीके से। ये क्या लिखा है भाई, ये कुक, तो ये सी लिखा है लेकिन साउंड क्या दे रही है, क की साउंड दे रही है। देखो कुक, आप अगर हिंदी में लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, कुक, तो क क दोनों ही क साउंड है, तो ये भी क साउंड है। क साउंड को कैसे लिखते हैं, ये तो आपको आती है बिल्कुल, जैसे हम के को लिखते हैं वही इसका सिंबल है, ये भी के हो गया, तो ये क्या है, ये क साउंड हो गई यहाँ पे आप देखें। इसी तरीके से ये है रोज़, तो क्या साउंड आ रही है, ज। ज तो आपको लिखना आता ही है बिल्कुल, किस तरीके से, इस तरीके से लिखा जाता है, ये ज लिख दिया। यहाँ ये क्या है, शुगर, ये तो शुगर है, है ना, शुगर आपको आता है। देखो ये कॉम्बिनेशन है, ये बीच में कुछ जो आते हैं आपको और कुछ जो आठ हमने नए किए हैं उनका कॉम्बिनेशन है। ये देखिए शुगर, शुगर में क्या आएगा, ये श साउंड है। और ये क्या है, ये है वन। देखो ये ओ एन ई वन, ये तो एक नई चीज़ ही आगे कि ओ को व बोला जाता है, तो वन व व व साउंड है ये। व साउंड मीन्स ये व साउंड हो गई आपके, देखिए भाली सी ये साउंड है बिल्कुल। ये देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये तो आपके एग्जाम में भी आ सकता है। ये लिखा है ओव, ये क्या लिखा है, ओव। तो यहाँ जो एफ जो लेटर है वो साउंड क्या दे रहा है, यहाँ पे व की साउंड दे रहा है, व। तो यहाँ हम इस तरीके से इसको व साउंड बोलते हैं, ओव। इसको ओफ नहीं बोला जाता, ओ एफ एफ अगर है तो उसे ओफ बोला जाएगा, अदरवाइज ये तो व बोला जाता है, तो ये बन गया ओव। और इसी तरीके से हाँ ये रहा, देखिए ये यहाँ आ चुका है, तो ये क्या है, ये ओफ है, यहाँ ये ओफ है और ये क्या है, यट, तो यट में क्या है ये, य य य य, बिल्कुल, तो य तो साउंड ये रही, ऐसे लिखेंगे य साउंड। और लास्ट वाली आपको पता है क्या है, ये है किंग, तो कौन सी साउंड आ रही है, अंग, तो ये साउंड आएगी इस तरीके से। तो आपको बहुत सी साउंड्स जो है वो समझ आ रही है। तो ये रही सारी 24 साउंड्स। मैं तो यहाँ से हट जाऊँ ताकि आप इसे आराम से देख लें। यहाँ ये देखें, बहुत ही इंटरेस्टिंग जो ये आप चार्ट देख रहे हैं 24 साउंड्स का। एक एक करके अगर मैं आगे बढ़ूं आपको बताता हूं। ये साउंड आप पहचानते हैं जिसको हम प बोल देते हैं। एक्चुअल में इसका जो साउंड का जो हम आर्टिकुलेशन होता है वो इस तरीके से करते हैं, प, प, प। तो इसमें प तो एक जनरल आपको मोटे रूप से बताने के लिए है, वैसे ये बोला जाता है प। और इसके बारे में हम आगे की सीरीज़ में, आगे के पार्ट में बात करेंगे। बिल्कुल मैं बताऊंगा वॉइस्ड वॉइसलेस में क्या डिफरेंस होता है, मोनोफ्थोंग्स क्या होते हैं, जो थियरी पार्ट है आपका वो हम नेक्स्ट पार्ट में करने वाले हैं। लेकिन एक बार हम एक जनरल चीज़ें समझ लें फिर तो सारी चीज़ें हमें समझ आ जाती है। ठीक है, ये देखिए, ये है ब आपको पता है, ये ट आपको पता है, ये ड आपको पता है, ये भी आप अब तो समझ आ गया क्या है ये च, बिल्कुल सही है, जैसे चेयर में है। और इसी तरीके से ये क्या है, ज, जैसे जग है या जज है, ज ज साउंड है ये। और इसी तरीके से ये साउंड क्या है, क साउंड, ये तो पता ही है आपको। और ये भी आपको पता है, ये ग साउंड है, जैसे गर्ल में ग बोलते हैं हम, गेट में बोलते हैं या हम गोट में बोलते हैं, वो ग साउंड है। ये क्या है, ये फ साउंड है, ये तो पता है फिश है, जैसे तो फिश है, फ्लाई है, तो ये क्या है, फ साउंड है। ये व साउंड है, जैसे हम बोलते हैं वैन, वैन बोलते हैं। और देखो ये ये इस साउंड में और हमारा इस साउंड में दोनों में डिफरेंस होता है। जब हम व बोलते हैं तो आप देखो कि जब हम व बोला जाता है तो हमारे जो लिप्स हैं वो क्या है, वो टीथ पे लगते हैं, व, व, ये साउंड आती है, व, व। और जब हम ये डब्ल्यू वाली साउंड बोलते हैं व, तो इसमें हमारे जो लिप्स है वो राउंड होते हैं, व व ऐसे बोला जाता है व। तो एक ये डिफरेंस है इसमें। तो ये है व साउंड। ये तो आपको पता चल गई होगी, आपने अपने दिमाग में बना ली होगी कि ये क्या साउंड है। ये है थ साउंड। जैसे थम की बात करते हैं तो हम जैसे थम्स अप की बात करते हैं वो थ है ना, तो हम थम हो गया। या फिर हम बात कर देते हैं जैसे कोई भी और वर्ड आप सोच सकते हैं, थिन है तो उसमें भी क्या है, थ साउंड आती है। यहाँ ये साउंड भी आपको पता चल गई, ये क्या है, द है तो द साउंड क्या है, दिस है, दैट है, दीज है या दोज है, तो उसमें क्या साउंड आ रही है, द साउंड। ये तो पता ही है आपको, ये क्या है भाई, ये स स साउंड है। जैसे स्नेक में स है, स्नेक साउंड में स साउंड आ रही है। स और श में तो डिफरेंस आपको पता चल ही गया। और ये है जू में जैसे ज साउंड आती है, ये जैसे शुगर में श साउंड आती है, और ये साउंड आप देख सकते हैं, ये जैसे विजन में ज साउंड आती है। तो हम लोग जनरली विजन और ऐसे बोल देते हैं, जो कि गलत है, हमें बोलना तो चाहिए विजन, विजन, प्लेजर, ओके, ज ज साउंड है, थोड़ा अलग साउंड है ये। और ये साउंड जो है वो है म साउंड, म आपको देख ही लिया, बहुत देखी हुई साउंड है। न है ये, ये ंग है जैसे किंग रिंग में आप बोलते हैं, और ये आपकी क्या है, साउंड है। जनरली इसे हम ह ह जैसे शब्द के अंदर हम ह बोल देते हैं, वैसे अगर इसको अलग से बोला जाता है तो ह साउंड होती है। वो सब चीज़ें हम लोग करने वाले हैं। और इसके बाद ये है ल, जैसे हम लायन बोलते हैं तो लायन में क्या है, ल साउंड है। और ये जो साउंड है वो क्या है, र, जैसे हम रैट बोल देते हैं या रोज़ बोल देते हैं, र र साउंड है। और उसके बाद ये साउंड तो आपको पता ही है, व साउंड, जैसे हम वन हमने किया था, व साउंड थी। वेट हम करते हैं, डब्ल्यू ई टी वेट, तो ये भी क्या है, व साउंड है। एंड देन लास्ट में आप देख सकते हैं यहाँ ये जो साउंड है ये य साउंड है, तो ये य साउंड है। तो सारी 24 कॉन्सोनेंट की कॉन्सोनेंट्स की साउंड्स आपने कर ली, आपको समझ आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, कुछ नए सिंबल्स को हम समझते हैं। यहाँ देखें आप, अब हम जो है Vowel Sounds करने वाले हैं। आपने 24 Consonant sounds कर ली, 24 Consonant sounds कर ली, और शायद से अगर टाइम देखें तो 10 12 15 मिनट्स ही आपको लगे होंगे। अब हम आगे जो कर रहे हैं वो Vowel Sounds कर रहे हैं। आप देखें यहाँ पे कुछ ये वर्ड्स लिखे हैं, तो ये पहला वर्ड लिखा है यहाँ जीप, आप पढ़ पा रहे हैं, यहाँ लिखा है रीड और यहाँ लिखा है शीप। तो आप देख सकते हैं कि क्या साउंड यहाँ पे आप सुन पा रहे हैं, ई साउंड जो है वो सुन पा रहे हैं। जो मैंने यहाँ कलर्ड साउंड्स ये लेटर्स लिखे हैं, इसकी साउंड आप ई पढ़ पा रहे हैं, जैसे जीप है, जैसे रीड है और जैसे शीप है। और आप देखें इसका जो ई का साउंड का जो सिंबल होता है वो है ये। तो 24 Consonant sounds और 20 हम लोग अब पढ़ने वाले हैं Vowel Sounds, और उसमें से ये पहली साउंड हम देख रहे हैं ये है ई साउंड। ये क्या साउंड है, ई साउंड, जिसको हम लॉन्ग वावल साउंड भी कह देते हैं। और मैं फिर से बता दूं कि पूरा थियोरी पार्ट हम नेक्स्ट जो पार्ट है उसमें करने वाले हैं। एक बार आप सिर्फ सिंबल्स को अच्छे से समझ लें। तो ये है ई, और सिंबल्स के साथ साथ आपको कुछ ऐसे वर्ड्स मिलने वाले हैं जो शायद हम गलत प्रोनाउंस करते थे, लेकिन इन्हें देख के हम थोड़ा सही कर लेंगे। ये जो है वो है ई, आप देखें जीप, रीड या शीप। तो अब हम आगे बढ़ें, आपको समझ आ चुकी है। हम इसे ट्राई करते हैं लिखने की, हम लिखने की ट्राई करते हैं इसे। तो ये ई आपने सिंबल देख लिया, आपको ज ई प, हम इस तरीके से तो बोलेंगे जीप, ज ई प। तो हम कैसे लिखेंगे इसे? ये आपने लिखा ज, और ये यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से लिख दिया ई साउंड, और ये आपने लिख दिया प, और हमने इसको स्लैशेस में कर दिया क्लोज। और इसका स्लैशेस में क्लोज करते हैं हम जो फोनेमिक सिंबल्स होते हैं। तो ये जो हम लिख रहे हैं, पहले तो एक बात समझ लें, ये है फोनेमिक सिंबल्स। क्या है? Phonemic symbols. Phonetic symbols नहीं है, ये है फोनेमिक सिंबल्स। Phonetic symbols जो होते हैं उसमें हम और ज़्यादा डिटेल में जाते हैं, उसके अकोस्टिक्स में जाते हैं, उसके आर्टिकुलेशन में जाते हैं। यहाँ क्या है, मोटे रूप से इन्हें हम जो ये जितने साउंड्स हैं इन्हें हम फनीम्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फनीम्स बोलते हैं। ये सबसे छोटी यूनिट है। तो ये मोटे रूप से हमारे मन में जो माइंड में एक एब्स्ट्रैक्ट पिक्चर जो आती है वो है सिर्फ ये। तो इसलिए इसे हम क्या बोला जाता है, बोलते हैं फोनेमिक सिंबल्स बोलते हैं। आप देखो ये है जीप, और ये क्या लिखा है? चीज़। क्या लिखा है ये? चीज़। तो हम चीज़ को कैसे लिखेंगे? आपको तो आता है ये, ये च साउंड आपको पता है च। अब आपको ई साउंड भी पता चल गई, तो ई साउंड कैसी होती है? ये इस तरीके से ई है, जैसे आप देख सकते हैं इस तरीके से ई है। और फिर यहाँ ये साउंड क्या आ रही है? ज, चीज़। तो आप ये ज साउंड हो गया, ये इस तरीके से आपने इसे सिंबल को लिख दिया चीज़। अब हम आगे बढ़े, ये क्या है? दीज है। तो ये क्या है? द ई ज, ये भी बहुत आसान है। द साउंड हो गई ये, और ई साउंड हो गई ये, और ज साउंड हो गई ये। ये देखो ये बन गया दीज। और ये जो है लास्ट वर्ड आपका ये है शीप। तो शीप में क्या है? श, ये श है, और ये ई है, और ये प है, ये बन गया आपका शीप, ये बन गया शीप। तो ये क्या है? जीप, ये है चीज़, ये है दीज, और ये है शीप। तो आप लिख सकते हैं, बहुत आसान है। तो ई साउंड का पहला वाउल साउंड आपने कर लिया। अब हम आगे देखें, ये आ गई भाई, ये तो बोल रहे हैं इसको, वो हमने पढ़ा था अभी, जैसे S H E E P, उसको क्या बोला था? शीप। और ये आ गया एस एच आई पी, इसको क्या बोलेंगे? शिप। वो था ई, ये है ई, मतलब वो जब हम, हम हिंदी की बात करें तो वो बड़ी मात्रा है, ये छोटी मात्रा है, बस इतनी सी तो बात है। तो ये क्या है? ये है शिप, इसे बोलेंगे हम शिप। ये है हिट, ये है किड, ई ई ई, जो छोटी मात्रा है ई, तो वो लॉन्ग Vowel Sounds हैं। और ये क्या है? ये शॉर्ट वॉवल साउंड है। तो हम बोलेंगे इसे शिप, ये है हिट, ये है किड। और साउंड ये देखिए, इसका सिंबल ये रहा, ये है ई सिंबल, ये देख पा रहे हैं आप, ये सिंबल है। तो हम इसे लिख के देख लेते हैं, आगे और भी वर्ड्स आएंगे उन्हें देखते हैं हम। यहाँ देखिए ये है दिस, तो दिस को कैसे लिखेंगे, ये हो गया द, और फिर क्या है ई, ई, ई है तो ये रहा ई, ये यहाँ इस तरीके से लिख देते हैं इसे, ये हो गया ई, और फिर क्या है स, स तो सिंपल स ही है, तो ये बन गया यहाँ पे दिस। बहुत आसान है, बहुत ही आसान चीज़ है। एक तो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये सोचें कि हम बिल्कुल अंग्रेज़ों के जैसे है ना वैसे एक्सेंट से बोल लेंगे, या ऐसा पॉसिबल नहीं है, है ना, हमारा वैसा एक्सेंट नहीं आ सकता, लेकिन हम कुछ pronunciation को तो सही कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा सही कर सकते हैं, pronunciation सही किया जाता है। तो एक्सेंट की दौड़ में तो नहीं पड़ सकते हम, लेकिन हाँ pronunciation सही किया जा सकता है। और दूसरी बात, ये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, कोई डरावनी चीज़ नहीं है, बहुत आसान सी। आपने देखा कि ए टू जेड आप जो है वो कब से पढ़ते आ रहे हैं, और सिर्फ आठ तो साउंड्स जो Consonant sounds थी जो कि अलग थी, बाकी तो वैसी सेम है। हम देखें ये, ये लिखा है चिप, तो च तो आपको समझ आ गया, हम बार-बार प्रैक्टिस कर रहे हैं इसकी, ये च है, और इसके बाद ये देखिए ये क्या है, ई साउंड हो गई, और ये क्या हो गया प, तो ये बन गया चिप। बस अगर इसी को मैंने चीप लिखना हो तो क्या हो जाएगा, ये वाली साउंड लग जाती है अगर चीप होता तो, बस इतनी सी बात है। ये क्या है, ये है शिप, तो शिप कैसे लिखेंगे, हमने शीप तो लिख ही लिया, शिप कैसे लिखेंगे, ये श है और यहाँ पे ये ई है और ये प है, ये बन गया शिप, बिल्कुल इजी। और ये लास्ट जो वर्ड देख रहे हैं ये क्या है, विच, ये क्या है, विच है। तो विच को हम कैसे लिखेंगे, ये व और ये ई और फिर च साउंड, आपको पता है ये रही च साउंड, ये बन गया विच। तो आपने दो साउंड्स कर ली, ये समझ आ गई आपको, ये है ई और ये क्या है ई। अब हम नेक्स्ट अपनी साउंड की तरफ बढ़ते हैं। जो रेड साउंड यहाँ और रेड मार्क हो रहा है वही साउंड हम पढ़ रहे हैं, बस ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना। तो दो Vowel Sounds हम कर चुके हैं, टोटल जो साउंड्स हैं वो कितनी हैं, वो बीस Vowel Sounds हैं। इनको आगे कैसे डिवाइड करते हैं, क्या उसकी पूरी थियरी है, वो भी हम करेंगे, लेकिन आप इतना ध्यान रखें बीस Vowel Sounds हैं और चौबीस Consonant sounds हैं, टो-, टोटल जो है वो चौवालीस साउंड्स हैं। अब हम ये देखें, ये हमने पहले ये लिया है ऊ साउंड, क्या है ये ऊ, जैसे हमने ई लिया था वैसे हम पहले क्या अब बोल रहे हैं ऊ साउंड बोल रहे हैं। तो ये देखो ये लिखा है फूड, ये क्या है कूल, ये है रूल, तो ये ऊ साउंड दे रहे हैं। कौन सी साउंड दे रहे हैं ये ऊ साउंड। और ऊ को लिखा कैसे जाता है ये आपने देख लिया, इस तरीके से हम, अ, इस तरीके से ऊ को लिखते हैं, थोड़ा ये इस तरीके से, ये ऊ बड़ा ऊ जो है मीन्स जो लॉन्ग वाउल साउंड है, इसको ऊ को इस तरीके से लिखा जाता है। ये देखें हम लिख के देखते हैं, पहला क्या है कूल, तो कूल में क्या है क है, क ऊ ल, ये बन गया भाई कूल। इसमें क्या है, बहुत इजी है, ये बन गया कूल। और ये देखें ये क्या है, चूज। च आपको लिखना आता है, ऊ आपको लिखना आता है, ज आपको लिखना आता है। आपको लग रहा होगा कुछ एलकेजी नर्सरी यूकेजी वाला कोर्स कर रहे हैं, ऐसा ही है। बस आप थोड़ा सा बस प्यार से इसे देखते रहें और बिल्कुल तसल्ली से करते रहे, ये मान के कि एक छोटा सा गेम है और कुछ भी नहीं है। ये है चूज़ और इसमें आपने ये च लिखा और फिर इसके बाद आपने ऊ और फिर ज, ये बन गया चूज़, यहाँ हो गया ये चूज़। और इसी तरीके से ये है आपका वर्ड यहाँ शूट। ये क्या है, शूट वर्ड है, तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे कि ये शूट। और ये वर्ड क्या है, इस वर्ड को हम पता चलाते हैं कि गूज है या गूस है। ये तो देखो अब pronunciation आएगा तभी तो हम कर पाएंगे इसे। ये क्या है, गूस बोला जाता है इसे, तो हम गूस लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, ग फिर ऊ और फिर स, ये गूस है ना। ये डिक्शनरी में देखेंगे हम इसे गूस बोले या गूस बोले तो आप देखोगे अरे ये तो स लिखा हुआ है, स लिखा है तो ये क्या हुआ, गूस हुआ। जैसे हमने ये ऊ साउंड जो है, जो लॉन्ग वाउल साउंड है, इसी तरीके से ऊ साउंड भी होगी, जो क्या होगी, वो शॉर्ट वाउल साउंड होगी। जैसे हम हिंदी में क्या कह देते हैं, छोटी मात्रा कह देते हैं तो ऊ की। तो हम देखें ये यहाँ बढ़ते हैं, ये देखिए ये क्या लिखा है यहाँ। अब वही जो ओ ओ जो डबल ओ लिखा है, पहले हम उसे ऊ पढ़ रहे थे, तो यहाँ हम क्या पढ़ रहे हैं, इसे ऊ पढ़ रहे हैं। जैसे बुक है, गुड है या फिर वुड है। क्या है ये, बुक, गुड और वुड। बहुत ही सिंपल है तो। लेकिन क्या हुआ, आपको पता चला कि पहले हम ऊ बोल रहे थे, यहाँ ऊ बोला जाता है, तो जैसा लिखा जाता है बिल्कुल वैसा तो बोला नहीं जाता। तो हम देखेंगे कि डिक्शनरी में देखते हैं, सिंबल को देखते हैं, तब हमें पता चलता है कि अच्छा ये जो ऊ है वो लॉन्ग वाउल साउंड है, ये ऊ है वो क्या है, शॉर्ट वाउल साउंड है। और शॉर्ट वाउल साउंड का सिंबल आप देख लीजिए, ये है, आपको ई तो समझ आ ही गया, ये है ई, और ये भी आपने कर लिया था ऊ, और ये जो है वो क्या है, ऊ है। हम आगे बढ़ें और कुछ वर्ड्स हम लिख के देखते हैं, उसका phonetic transcription लिखते हैं। ये देखिए, आप होता मान लो कि यही एग्जाम में वर्ड आ गया आपका, ठीक है, एग्जाम में यही वर्ड आ गया, तो आप क्या कर देते अब, अब इसे आप कर देते शूक, है ना, तो शूक तो भाई गलत हो जाता। तो ये कैसे लिखा जाता है, शुक लिखा जाता है इसे। तो इसमें ये श और फिर आप देखें ये उ और इस तरीके से क, इसको लिखा जाता है शुक, इसे शुक बोला जाता है, शूक नहीं बोलते। ये जो है वो उ जो है वो शॉर्ट वॉल साउंड लिखी जाएगी। ये भी देखो बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। जैसे हम वूल बोल देते हैं, वूल तो गलत है, वूल गलत है। हम क्या बोलते हैं? Baba black sheep have you any wool, yes sir yes sir, three bags full. तो वुल फुल एक जैसा राइम कर रहा है ना, तो ये क्या है? ये यहाँ पे उ साउंड है, तो हम क्या लिखेंगे इसको? ये हो गया व और ये हो गया उ और ये हो गया ल, ये बन गया वुल। आपके पास डिक्शनरी है, आप डिक्शनरी एक बार ओपन करें, उसे खोल के देखें, आप देखेंगे अरे ये तो सच में उ लिखा हुआ है, इसको तो क्या बोलेंगे? वुल बोलेंगे। तो ये बोला जाता है वुल। और इस तरीके से ये क्या है? ये भी फुट है, तो हम इसे ये फ हो गया, ये उ हो गया साउंड, ये ट हो गया, ये बन गया फुट। और ये तो आपको पता ही है, ये तो कुक है, तो कुक जो है वो कैसे लिखा जाएगा? क और ये उ और ये क, ये बन गया कुक। तो चार साउंड्स, Vowel Sounds हम कर चुके हैं, ये ई, ये ई और ये, अ, उ और फिर ये है उ। चार Vowel Sounds हम लोग कर चुके हैं। जल्दी हमें भी नहीं है, जल्दी आपको भी नहीं है, आराम से प्यार से आप देखते रहें और अच्छे, अच्छे से इसे समझते रहें। ये क्या लिखा है भाई? ये तो कैट है, बहुत अच्छी ऐसे जीभ निकाल के बिल्कुल, ये कैट है, ये फैट है और ये क्या है? मैप है। कैट, फैट और मैप। क्या साउंड आ रही है? ए। क्या साउंड आ रही है? ए साउंड आ रही है। और ए साउंड कहाँ दिखाई पड़ रही है? ये ए साउंड तो ये देखो, ये रेड में कर रखा है, है ना, मैं भी ढूंढ रहा था इसे। और ये यहाँ क्या है? ये ए साउंड आप देख सकते हैं कि ये जो रेड बॉक्स में आपको दिखाई पड़ रही है, ये ए किस तरीके से लिखा जाता है इसे, इस तरीके से। थोड़ा बनाने का आपको, अ, पता चल जाएगा कैसे है। मैं कुछ और तरीके से बनाता हूँ, आप कुछ और तरीके से बनाते होंगे। ये ए साउंड है, ये देखो ये है चैट, तो हम ये ए साउंड आ रही है चैट में, तो मैं कैसे लिखूँगा? ये च और इस तरीके से मैं इसे इस तरीके से बनाता हूँ, तो ये है, ये चैट हो गया। ये क्या है? चैट। आप देखिए ये यही चीज़ है, ये है चैट। और ये क्या है? ये लिखा है दैट, तो आपको समझ आ गया होगा भाई, ये रहा द, और फिर इसी तरीके से आप क्या करेंगे, ये इस तरीके से आप दैट, ये ए हो गया, ये द हो गया, द ए ट दैट। और ये क्या है? हैट है, ह तो आपको पता है। और फिर आप बना दें इसे किस तरीके से, जो भी आप जैसे बनाना चाहें सिंबल देख लीजिए, ये है हैट। और ये क्या है? ये बैच है, तो ये ब हो गया और ये इस तरीके से आपने ए लिख दिया और बैच ये हो गया बैच, तो बन गया भाई, ये चैट हो गया, ये दैट हो गया, ये हैट हो गया, ये बैच हो गया। साउंड्स भी हो गई, कितनी हो गई? पांच हो गई। कौन कौन सी हो गई? ये देखो, ये ई, ये ई, ये उ, ये उ और ये क्या है? ए। तो मैं थोड़ा अलग अलग क्यों ले रहा हूँ, जैसे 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 आपको आसानी से आती रहे, उस तरीके से हम लोग कोशिश कर रहे हैं। ये हम आगे बढ़ते हैं। ये पढ़ो भाई, ये तो पढ़ना आता ही है आपको। कार, ये क्या है? फार, ये क्या है? स्टार। तो क्या साउंड आ रही है? आ, बिल्कुल। क्या साउंड आ रही है? आ साउंड आ रही है। और आ साउंड देख ली होगी आपने बॉक्स में, ये रही आ साउंड, बिल्कुल आसान है। ये ए लिख दिया और इधर वो जो है कॉलम्स लगा दिए, बन गया आ साउंड। तो ये देखें, हम लिख के भी देख लेते हैं। आ तो लिखना आ ही गया आपको। ये क्या लिखा है भाई? जार लिखा है। तो ज साउंड ये रही, ये ज और फिर ये आ, और मैं इसे जो है ये र साउंड को यहाँ ब्रैकेट में लिख देता हूँ। ये क्या होता है, कई बार बोली जाती है, जब इसके बाद वाउल साउंड आ जाती है कोई आ, किसी सेंटेंस में, तब इसे र साउंड को बोला जाता है। इसलिए ब्रैकेट में लिख देते हैं कि ये कभी बोली जाती है और कभी नहीं बोली जाती। तो जब ज़रूरत होती है हम इसे लिख देते हैं, जब ज़रूरत नहीं है, जैसे यहाँ ज़रूरत नहीं है जा, अगर मैं सिर्फ एक वर्ड बोल रहा हूँ तो यहाँ ज़रूरत नहीं है, तो ये हमने लिख दिया जा। ये क्या लिखा है? चाम। तो हम चाम को, जैसे ये मिड में जब साउंड र की आ रही है, इसे बोला नहीं जाता है, आर आता है तो सॉरी, तब बोला नहीं जाता है। तो ये क्या बोल लिखेंगे इसे? च और फिर आ और ये म, ये क्या है? चाम, ये बन गया चाम। और इसी तरीके से ये तो भाई बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये आने वाला है, किसी भी एग्जाम में आता है और इसे बोला जाता है हार्ट। ये बोला जाता है हार्ट, हर्ट नहीं बोलते। हर्ट तो अलग चीज़ है, जो दुख देना होता है या पीड़ा देना होता है वो है हर्ट। ये तो क्या है? हार्ट है। तो हार्ट जो है वो हम किस तरीके से लिखेंगे? ये ह, ये आ और ये ट, ये हो गया हार्ट। आप देख सकते हैं ये हार्ट है। और ये क्या लिखा है? कार्ड। तो कार्ड को कैसे लिखेंगे? क और ये हो गया आ और ये हो गया ड, ये बन गया कार्ड। तो बहुत आसान है, आपने साउंड्स कर ली, ये भी कर चुके हैं आप, ई ई फिर उ फिर उ सॉरी उ, और उसके बाद आपने ए साउंड भी कर ली, और ये साउंड क्या है? आ साउंड। तो छह साउंड्स तो हमने कर ली। अब हम आगे बढ़ते हैं सातवीं साउंड की तरफ। आपको तो आसान लगने लग गई होगी। ये है अ साउंड। क्या है ये? अ साउंड। आप इसे पढ़ें, ये क्या है? सन। ये क्या है? कट। ये क्या है? हट। बहुत सी साउंड्स होती है, देखो इसमें अ साउंड जो है वो बहुत जर्क के साथ आती है, जैसे कट, बट, हट, ब्लड, शट, जज। तो क्या है? अ अ अ अ, ये साउंड आ रही है। आप यहाँ अगर अपना हाथ रखते हैं यहाँ ना अपने चिन पे, तो क्या होता है कि अब जब बोलते हैं बट, तो ये जर्क के साथ नीचे आता है, बट, कट, हट, शट। तो बाकी अ साउंड से ये ऐसे ही डिफरेंट है कि इसमें जर्क के साथ जो है ये साउंड बोली जाती है, बट, कट, हट, शट। तो इस तरीके से अ साउंड है ये। और जनरली आप देखें ये सन है, कट है, हट है, जो ये यू है वो जनरली ये साउंड दे देता है। ज़रूरी नहीं है सिर्फ यू, बहुत से जैसे हम ब्लड बोल रहे हैं तो ब्लड में क्या है, ओ ओ लिखा है, फिर भी वो अ साउंड दे रहा है। तो अ साउंड जो है वो क्या है, ये ये है। तो आप इसे याद करने के लिए तो ये याद रख लीजिए, सन या फिर हट या फिर कट, इतना याद रख लेंगे आपको अ साउंड का नॉलेज हो जाएगा कि इसे कैसे लिखते हैं और लिखा कैसे जाता है, आपको समझ आ गया, ये यहाँ लिखा हुआ है। अब हम आगे बढ़ें, हम कुछ करके देख लेते हैं। ये क्या है, शट। तो शट को कैसे लिखेंगे, ये हो गया श, ये हो गया अ, ये हो गया ट, बहुत ही आसान बन गया भाई शट। ये क्या है, चम। तो चम को कैसे लिखेंगे, ये च और फिर ये अ और फिर ये म, ये बन गया चम। इसमें क्या है, बिल्कुल आसान है। और अब आगे ये देखें, ये क्वेश्चन पूछ लिया मान लो, तो एक चीज़ ध्यान रखो, एंड में जब भी एम और बी आते हैं ना साथ में, तो वो क्या होता है, वो ब साउंड बोली नहीं जाती। बहुत से ऐसे वर्ड्स होंगे, जैसे आप सी ओ एम बी देख लो तो वो ब नहीं बोला जाएगा, या बी ओ एम बी देख लो, ब नहीं बोला जाएगा। ये भी क्या है, थम। कैसे बोलेंगे इसको, थम। ये थम्ब नहीं बोला जाएगा, ये क्या है, थम। तो थम को कैसे लिखेंगे, ये थ, ये थ साउंड तो आपको आगे लिखनी, ये अ और ये हो गया म, ये बन गया भाई थम। तो थम्ब नहीं बोलना है, क्या बोलना है, थम, थम। और ये क्या है, ये है जज। जज को कैसे लिखते हैं, ज अ ज, आपने पहले भी देखा है, ये ज तो लिखना आ गया, ये रहा, ये अ और ये फिर ज लिख दिया, ये बन गया जज। ये फोनेमिक सिंबल्स हैं वो हमेशा स्लैशेस में लिखे जाते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ें, साउंड्स तो खूब सारी होने लग गई आपकी। ये देखें, ये है हैन, पेन, बैट। जैसे हमने देखो, अगर मैं बात करूं इस वर्ड की बात करता हूं, ये क्या है भाई, ये है पेन, ये क्या है, पेन, और ये क्या है, पेन, ठीक है। अगर मैं यहीं पे एक वर्ड लिखता हूँ, ये क्या है, बैट, और ये क्या है, बैट। तो थोड़ा डिफरेंस समझ आ रहा होगा आपको, ये पेन है, ये पेन है। ये रहा देखो ए साउंड, ये वाली पेन, और यहीं से बैट, ये ए साउंड है, जैसे cat, bat, rat, hat, mat, वो ये साउंड है। और देखो इसी में जब ई हमने लगा दिया तो हम क्या पढ़ रहे हैं, इसे पेन पढ़ रहे हैं, ठीक है। पेन से क्या बन गया, पेन। और ये जो साउंड ई की साउंड जो है बिल्कुल वैसे ही लिखी जाती है, सिंबल भी वैसा ही है, जैसे ये पेन बोल रहे हैं, ए साउंड बोल रहे हैं, इसका सिंबल भी यही है। आप देखो ये बिल्कुल सिंबल भी ऐसा ही होता है, आपने देख लिया, ये देखो ये सिंबल है इसका, तो सिंबल भी सेम है। अगर मुझे phonetic transcription इसका लिखना पड़ेगा पेन का, तो मैं कैसे लिखूंगा, मैं इस तरीके से लिखूंगा, प और फिर ए और फिर न, पेन।
तो मैंने जब स्लैशेस में लिखा है ना, तब पता चला है कि अच्छा ये तो फोनेमिक transcription है और ये स्पेलिंग है। तो स्पेलिंग और transcription में डिफरेंस कैसे पता चला आपको? पता चला स्लैशेस से, क्योंकि जो phonetic transcription है वो कैसे लिखा जाता है, स्लैशेस के अंदर लिखा जाता है, और स्पेलिंग तो हम स्लैशेस में लिखते नहीं है। देखो यहाँ इसको देखें हम, ये पेन, इसकी स्पेलिंग भी ये है, transcription भी यही है। अगर मैं पूछ लूँ हाँ जी भाई कौन सा transcription है इसमें से, तो आप बता देंगे ये वाला है। ये वाला कैसे पता चला? क्योंकि ये पता चला स्लैशेस से कि transcription को हमेशा स्लैशेस में लिखा जाता है। ठीक है, तो ये ए साउंड हम कुछ वर्ड्स देख लेते हैं। ये देखें ये क्या है, चेक। तो चेक को कैसे लिखेंगे? ये है च और फिर ए और ये क, ये बन गया चेक। क्या है ये? चेक। और ये क्या है? देम। तो देम को कैसे लिखें? ये द, ये ए और ये म, देम। बहुत आसान है। ये शेल है तो शेल को कैसे लिखेंगे? श ए ल, शेल। ये फेल है तो फ ए ल, फेल। तो ये यहाँ देखो, कल को आपके एग्जाम में आ जाए कि यहाँ तो ये डबल एल लिखा है, वहाँ पे इधर transcription में भी आपको डबल एल लिख दे कहीं, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि transcription में तो एक ही बार बोला जाएगा। वो साउंड जो है, ये डबल एल जो है एक साउंड दे रहा है, ल के साउंड दे रहा है। यहाँ जो डबल एल है वो एक साउंड दे रहा है, ल के साउंड। और आप देख सकते हैं कि डबल जो लेटर्स है वो एक साउंड दे रहे हैं यहाँ पे, इसलिए एक बार ही लिखा जाता है, ये ध्यान रखें। अब हम आगे बढ़ें और ये देखते हैं, ये एक नया आपका सिंबल आ गया है जो कि है अ। अब देखो कि अ के कई सिंबल्स आएंगे, वो आपको थोड़ा-थोड़ा कंफ्यूजन भी होगा, लेकिन जब आप ये वर्ड्स देख लोगे, ये पिक्चर्स देख लोगे, इससे समझ आ जाएगा। ये क्या बोला है, बर्ड। आप देखो कि एक वर्ड अगर मैं बोलता हूँ बड और एक बोलता हूँ बर्ड, तो दोनों में डिफरेंस तो है ना। यहाँ जर्क दे के बोला जा रहा है क्या, बड। देखो चलो हम तीनों एक और लिखते हैं यहाँ। ये देखो बैड, बैड तो आपको समझ आ गया, ये साउंड है बैड, ए साउंड। और बड में कौन सी साउंड है, ये साउंड है, ये भी आपको समझ आ गई बड। और ये क्या है, बर्ड, जो कि ये साउंड है जो आपको दिख रही है। तो तीनों में डिफरेंस देख लो। बैड में हम ये ए साउंड लिखते हैं, बड में ये साउंड लिखी जाएगी, और बर्ड में जो है वो ये साउंड लिखी जाएगी। तीनों में डिफरेंस देख लो, बहुत आसान है। अगर थोड़ा सा आप ध्यान देंगे तो ये कंफ्यूजन भी आपका दूर होने वाला है। तो ये है बर्ड। देखो ये लॉन्ग वाउल साउंड है, थोड़ा हम अ को थोड़ी देर के लिए बोलते हैं बर्ड, या फिर हम बोलते हैं हर्ड, या बोलते हैं कर्ड, या शर्ट, या गर्ल। तो ये क्या है, अ को थोड़ा देर के लिए बोला जाता है। तो ये है बर्ड, हर्ड या कर्ड, और साउंड है ये। हम आगे बढ़ें और देखें, ये है शर्ट। तो हम शर्ट तो बोलते नहीं, शर्ट बोलते तो ये सिंबल आ जाता, शर्ट बोलते तो ये सिंबल आ जाता। हम क्या बोलना चाह रहे हैं, शर्ट। तो हम शर्ट को कैसे लिखेंगे, ये है और ये श और फिर ये अ और फिर ये ट, ये बन गया शर्ट। दूसरा देखें हर्ट, देखो H E A R T था हार्ट और ये है हर्ट, तो हम लिखेंगे इसे इस तरीके से हर्ट। मैं कह सकता हूँ don't hurt my heart, don't hurt my heart. तो ये हर्ट है और ये क्या है, चर्न। तो चर्न को कैसे लिखेंगे, ये हो गया च, ये अ और ये न, ये चर्न हो गया। ठीक है, र साउंड को हम यहाँ बोलते नहीं है, वो थोड़ा साइलेंट रहती है। और ये है बर्न, तो बर्न को कैसे लिखेंगे, ये ब और ये है अ और ये न, ये बन गया बर्न। तो शर्ट है, हर्ट है, चर्न है और फिर क्या लिखा है, बर्न लिखा है। हम अपने अगले वाउल साउंड की तरफ बढ़ते हैं। हमारी अगली साउंड जो है वो है ओ साउंड। आप देखते हैं किस तरीके से, ये देखिए, ये हम कुछ वर्ड्स देखते हैं। यहाँ है डॉग, पॉट एंड हॉट। तो देखिए किस तरीके से बोल रहे हैं ओ, ओ। जैसे हम आप देखते हैं कि हिंदी में इस तरीके से हम लिखते हैं वो ओ साउंड, जैसे डॉग और फिर है पॉट और फिर है हॉट। ना तो ये आ है ना ये ओ है, इसके बीच की जो साउंड है ओ साउंड है ये। तो इसको कैसे लिखा जाता है ये देखिए, ये इसका सिंबल है। यहाँ इस तरीके से इसे, इस सिंबल को ऐसे, इस साउंड को ऐसे लिखा जाता है। ये है ओ, तो ये है डॉग, ये है पॉट और ये है हॉट। तो हम देखें कुछ वर्ड्स करके देखते हैं। ये पहला लिखा है शॉट, तो शॉट को कैसे लिखेंगे, ये श and then this is uh and this is ट, और ये बन गया शॉट। ये है shot, that is a good shot, इस तरीके से बोला जाता है। ये वर्ड जो है ये एग्जाम में आ गया, आपने तो सी ओ यू जी एच पढ़ रखा होगा या सुन रखा है। हम जनरली सुनते हैं, हम कफ बोलते हैं क्योंकि हिंदी में हम इसे कफ बोल देते हैं, इधर उधर से हमने सबने कफ वर्ड ही सुना है। लेकिन इसका pronunciation क्या होता है, इसका pronunciation होता है कॉफ। क्या बोला जाता है, कॉफ। और देखिए कैसे लिखेंगे इसे, इस तरीके से लिखेंगे, ये क, ये अ और ये फ, ये बन गया कॉफ, इसे बोला जाता है कॉफ। ठीक है, ये बोला जाएगा कॉफ। और ये है चॉप, आप समझ गए, च एंड then a and then प, ये हो गया चॉप। और इसी तरीके से ये है म और ये अ और प, ये बन गया मॉप। तो शॉर्ट, कॉफ, Chop and then mop, ये ओ साउंड भी हमारी हो गई। अब हम आगे बढ़े, साउंड्स कितनी हो गई देखें, ये कर चुके हैं आप, ये साउंड भी हो गई, ये साउंड भी हो गई है, ये साउंड भी आपने कर ली है, ये साउंड भी हो चुकी है आपकी, ये साउंड भी हो चुकी है, ये साउंड भी हो चुकी है, ये भी हो चुकी, ये भी हो चुकी, ये भी हो चुकी। अब साउंड्स जो रह गई है वो है जो आपकी मोनोफ्थोंग्स है, मतलब जो सिंगल वाउल साउंड है। जैसे टोटल जो है वो कितनी है, बारह है सिंगल वाउल साउंड्स, और उसमें से हम दस साउंड्स तो कर चुके, ये दो साउंड्स जो है हमारी अभी रहती है। तो हम आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये पहला वर्ड है, ये लिखा है होस, और ये है फोस, और ये है सोस। तो आप देखें, इससे पहले हमने जो बात की थी, जैसे देखिए ये जो हमने इस तरीके से लिखा था, ये था हॉट, ये था हॉट, और जैसे हमने लिखा था ये पॉट, तो वो अ साउंड थी। लेकिन ये अ साउंड जो है वो क्या है, लॉन्ग वॉवल साउंड है, है तो उसी तरीके की साउंड, लेकिन इसे ज़्यादा देर के लिए बोला जा रहा है। जैसे होस, ये है फोस और ये है सोस। तो है क्या, इसे बोला जा रहा है थोड़ा ज़्यादा देर के लिए। तो हम देखें ये साउंड का सिंबल क्या है, ये है, इस तरीके से इसका सिंबल है। आप देखें, हम कुछ वर्ड्स करके देखते हैं। ये लिखा है यहाँ सॉस, तो हम कैसे लिखेंगे, स then O and then स, ये है सॉस। और उसी तरीके से ये भी सॉस ही पढ़ा जाएगा, क्योंकि र जो है मीन्स are जो है, आर जो है यहाँ साइलेंट रहता है, कोई साउंड नहीं देता, तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे सॉस। और ये है फोस, और इसको भी हम इस तरीके से लिखेंगे फोस। और ये है कॉस, तो कॉस को भी इस तरीके से हम लिखेंगे। तो ये बन गया आपका ओ साउंड, और ये हो गई sauce, then source and then फोस एंड then कोस। अब हमारी एक साउंड रह गई है लास्ट, वो है ये, जिसे हम श्वा साउंड भी बोलते हैं। क्या बोला जाता है इसे, श्वा साउंड, जो कि बिल्कुल न्यूट्रल साउंड होती है, न्यूट्रल साउंड है, अ की न्यूट्रल साउंड है। मैं तीनों अ जो है उसका आपको थोड़ा थोड़ा डिफरेंस भी बताऊंगा कि किस तरीके का डिफरेंस होता है। यहाँ देखिए, ये हम बोल रहे हैं अगो, और फिर है अलाउ, फिर है अगेन। तो हम क्या बोल रहे हैं, अ, अ बोला जा रहा है। देखिए अ साउंड में जो हम अ, ये अ बोल रहे हैं, जैसे अगो बोल रहे हैं, जैसे अलाउ बोल रहे हैं, अगेन बोल रहे हैं, तो इसमें जो अ है उसमें ज़्यादा हम जर्क्स जो है वो नहीं देते बोलते टाइम, फोर्स नहीं देते हैं। जैसे हम कट में बोल रहे थे, कट बट हट में, हम वहाँ कैसे बोल रहे थे, कट बट हट, उसमें एक जर्क आ रहा था। लेकिन यहाँ अगो, तो देखिए अ अ अगो, तो कहीं भी एक जर्क नहीं आ रहा, बिल्कुल लेजी जैसे आप आलस में बोल रहे होते हैं उस तरीके से इसे बोला जाता है। और इस सिंबल को अ को कैसे लिखा जाता है, ये इस तरीके से लिखा जाता है, इसे श्वा साउंड भी कहते हैं। तो हम कुछ यहाँ देखते हैं ये कुछ वर्ड्स करके, ये लिखा है मदर, ये क्या लिखा है? मदर। तो मदर में अ साउंड आ रही है बिल्कुल लास्ट में, देखिए मदर कैसे बोला जा रहा है, मदर। तो हम इस तरीके से लिखेंगे मदर, ये यहाँ अ और यहाँ ये र जो है वो लास्ट में जो है इसे हम ब्रैकेट में लिख देते हैं, ये है मदर। और ये क्या लिखा है? फादर। तो मैं इस साउंड की बात कर रहा हूँ, अ फादर, द, अ, अ, अ साउंड। तो हम लिखेंगे इस तरीके से फादर, ये आपको समझ आ रहा होगा, ये फादर। ये लिखा है बनाना, क्या लिखा है? बनाना, क्या है? बनाना। तो यहाँ इसको किस तरीके से बोला जाएगा? ब ना, सॉरी, बना न, इस तरीके से। देखिए ये भी है ब और ये ना और ये न। तो ये जो लास्ट में ए होते हैं जनरली उसको हम आ प्रोनाउंस नहीं करते, हम उसे अ बोलते हैं, तो बनाना बोल देते हैं, बनाना, बनाना, हाँ, न, अ, अ साउंड बोली जाती है। ये देखिए ये भी बहुत अच्छा वर्ड है, इसे बोला जाता है बलून। क्या बोला जाता है? बलून। तो ये जो साउंड आ रही है हम जनरली सुनते आ रहे हैं बैलून बोल देते हैं, लेकिन वो बैलून गलत है, वो क्या है? बलून है। कैसे बोला जाता है? बलून। तो ये इस तरीके से लिखा जाएगा बलून, ये इस तरीके से बलून, ये हो गया बलून। ये ऐसे इसे थोड़ा इस तरीके से कर देते हैं, जैसे सिंबल आप देख रहे हो ऊ का ना, ये इस तरीके से लिख दे, ये है बलून। तो ये है बलून, बनाना, फादर और ये मदर। तो फादर और मदर में जो यहाँ एंड साउंड आ रही है अ की आ रही है, इस तरीके से अ साउंड, फादर, मदर, बनाना या बलून। तो आपको 12, ये जो 12 जो है वो Vowel Sounds जिसे हम मोनोफ्थोंग्स बोलते हैं। अब हम क्या है, 8 जो साउंड्स और करने वाले हैं वाउल्स की, वो है डिफ्थोंग्स। तो डिफ्थोंग्स क्या होते हैं? उसमें कुछ नहीं, उसमें जो यही जो साउंड्स आपने की है मोनोफ्थोंग्स, उनका कॉम्बिनेशन है। वो एक साउंड, एक वाउल के साउंड जो है दूसरे पे ग्लाइड करती हुई आती है और वो जो दो वाउल्स हैं वो मिलके एक साउंड क्रिएट करते हैं। इसे हम ग्लाइड भी बोल देते हैं और ये डिफ्थोंग्स भी इसे हम बोल देते हैं क्योंकि दो वाउल्स से मिलकर एक साउंड हम बनाते हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं और हमारे जितने भी और 8 डिफ्थोंग्स रह गए हैं उन्हें हम करते हैं और फिर हम सिंबल्स की जो हमारी जर्नी है Part 1 हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो हमारी अगली जो 8 साउंड्स हैं उनमें से पहली साउंड जो है वो ये है ना। आप इन्हें पढ़ें, कैसे पढ़ेंगे? आई, ये है राइट और ये है साइड। तो हम क्या पढ़ रहे हैं? इसे आई पढ़ रहे हैं। तो आ और ई, ये दो साउंड्स मिलके एक साउंड बन गई, आई साउंड जो है वो बन गई। और आप देखें ये यहाँ पे ये लिखा है आई, ये लिखा है आई। तो किस तरीके से हम लिख सकते हैं इसे? ये आई इस तरीके से ये सिंबल हो गया। तो कुछ वर्ड्स हम देखते हैं और आप लिख के देखें, बिल्कुल इजी है, आई कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ हम देखें ये है शाइन, तो आपको श लिखना आता है, आई लिखना आता है, न लिखना आता है, तो बन गया शाइन। हो जाओ, करो शाइन आप, श और फिर हो गया ये आई और फिर हो गया न, ये बन गया शाइन। और अगर हम आगे बढ़े, ये क्या है, ये लिखा है चाइम, तो च आपको आता है लिखना, आई अब आपको आ ही गया और ये बन गया चाइम, सॉरी ये है म, यहाँ बन गया चाइम। और ये क्या है, ये लिखा है माइन, तो माइन को कैसे लिखोगे, म और फिर आई और देन न, ये बन गया माइन। और ये लिखा है क्राइम, तो क्राइम को कैसे लिखेंगे, क फिर है र फिर है आई और फिर है म, ये बन गया क्राइम। कल को आपको क्वेश्चन इस तरीके से मिले कि ई भी यहाँ लगा दें, तो वो ई हमें नहीं लगाना है, क्योंकि हमें ये जो कॉम्बिनेशन है वो एक साउंड दे रहा है म की, इसलिए हमें क्या लिखना है यहाँ पे, सिर्फ म लिखना है और ये बन गया क्राइम। हम आगे बढ़े और अपनी दूसरी जो डिफ्थोंग साउंड है उसे करते हैं। पहली आप कर चुके हैं, इससे पहले 12 Vowel Sounds कर चुके, उससे पहले आप 24 Consonant sounds कर चुके, अब डिफ्थोंग की पहली साउंड आप कर चुके हैं, वो है आई साउंड, जो कि बिल्कुल आसान है। अगर यहाँ देखें ये आई जो लिखा है आई, अगर मुझे आई लिखना पड़े तो बिल्कुल ऐसे ही लिखना पड़ेगा, ये बन गया आई, ये क्या है, आई है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, ये है, ये आप देखें ये क्या है, आप खुद ही पढ़ लेंगे इसे। ये लिखा है आऊ, क्या है, आऊ, आऊ, आऊ। तो ये लिखा है नाउ, इसे कैसे पढ़ेंगे, नाउ। तो जितने भी ये ओ डब्ल्यू आपको दिखाई दे रहे हैं उसे हम आओ नहीं पढ़ते, हम पढ़ते हैं आऊ। तो इसे कैसे बोला जाएगा, नाउ, इसे हाउ और इसे काउ, काउ फिर हाउ और फिर नाउ। और ये जो ओ डब्ल्यू साउंड जो दे रहे हैं वो क्या दे रहे हैं, ये आऊ साउंड दे रहे हैं। क्या साउंड है ये, आऊ। हम आगे बढ़े और कुछ वर्ड्स देखते हैं। ये है ब्राउन, कैसे लिखा गया इसे, ब्राउन। तो ब्राउन को हम कैसे लिखेंगे, ये है इस तरीके से ब्राउन, ये बन गया ब्राउन। ये देखिए आप, ये आऊ साउंड है, आप यहाँ देख सकते हैं ये आऊ साउंड, तो ये बन गया ब्राउन। और ये क्या लिखा है यहाँ, टाउन लिखा है, तो बिल्कुल आसान है, ट आपको लिखना आता है और ये आऊ तो अब समझ ही गए आप, जैसे पहले आई समझे थे वैसे आऊ हो गया, बिल्कुल इजी है। तो ये बन गया टाउन। और ये होता है आपका गाउन, और गाउन को ऐसे लिखते हैं इस तरीके से। अब देखिए ये वर्ड जो है ओ यू जी एच वर्ड। अभी आपने सी ओ यू जी एच पढ़ा था तो उसको आपने क्या बोला था? कॉफ। तो क्या साउंड दे रहा था वो? ओ यू जी एच, ओ साउंड दे के हम बोल रहे थे कॉफ। लेकिन यहाँ क्या है, आप अगर आपने, हो सकता है पहले आप कफ बोलते हो उसे, फिर धीरे धीरे सही किया, कॉफ बोला आपने। अब अगर ओ यू जी एच यहाँ पढ़ोगे तो आप तो पढ़ दोगे इसको, या तो प्लफ पढ़ दोगे या फिर आप इसको क्या पढ़ दोगे, या प्लॉफ पढ़ दोगे, लेकिन इसे बोला जाता है प्लाऊ। कैसे बोला जाता है? प्लाऊ। तो यहाँ ओ यू जी एच जो है वो साउंड दे रहा है आऊ की। तो हम इसे कैसे लिखेंगे? ये प लिख दिया, ल लिख दिया और आऊ लिख दिया, ये बन गया प्लाऊ। तो इसे प्लाऊ बोला जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, जिसे हम लिखते हैं इस तरीके से प्लाऊ। तो हमने आई भी कर लिया, हमने दूसरा वर्ड कर लिया आऊ, तो दो हम कर चुके हैं, आई और आऊ। हम तीसरे की तरफ बढ़ते हैं। ये क्या है? ये तो है ईय। तो ई और अ दोनों साउंड आप जानते हो। ई की साउंड कैसी होती है? ये ई साउंड है और ये अ साउंड है, तो ये क्या बन गया? ईय। आप यहाँ देख सकते हैं ये है ईय। तो हम ईय है, ये हियर है, ये क्या है? नियर। तो ईय ईय साउंड आ रही है। कुछ वर्ड्स देखते हैं और आप इसे लिख के देखें, बहुत आसान है। ये क्या है? चिय। तो च आपको पता है, ये च है, ये ई और ये अ। अगर एंडिंग है तो हम ये इस र साउंड को यहाँ ब्रैकेट में लिख लेते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है। ये क्या बन गया? चियर। और ये क्या है? ये फियर है। ये इस तरीके से, ये फियर, ये बन गया आपका फियर। और ये क्या है? क्लियर। तो क्लियर को कैसे लिखेंगे? क देन ल then E and then अ, और फिर यहाँ ये आ गया और ये बन गया क्लियर। और ये क्या है? ये है डियर। तो डियर को कैसे लिखेंगे? ये ड और फिर ई और फिर अ, ये बन गया, यहाँ र साउंड लगा देते हैं, ये बन गया डियर। तो आपने आई कर लिया, आपने आऊ को समझ लिया, और उसके बाद ये क्या है? ये ईयर साउंड है। तो ईयर साउंड आपने देखा, ये साउंड जो है थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए, इसे बोला जाता है हियर। हियर जब आप बोलते हैं कम हियर, तो कम हेयर नहीं बोलते, क्या बोला जाता है इसे? कम हियर। तो इसे भी कैसे लिखेंगे? ये इस तरीके से, और फिर हम इसे इस तरीके से, और ये लिखा गया इस तरीके से, ये बन गया हियर। ठीक है, ये क्या है? हियर है। और आगे बढ़े, ये नेक्स्ट आप देखें, ये कैसे बोलेंगे इसको? डुअर। ये तो पता है आपको किस तरीके से बोला जाता है, ये है डुअर, और क्या बोला जा रहा है? उअ, उअ, उअ। और ये क्या है? ये देखिए, ये है शुअर। ठीक है, ये क्या है? शुअर। और ये क्या है? ये है टूअर। क्या है ये? टूअर। तो हम इसे डुअर को अगर देखें तो उ और क्या बोल रहे हैं, अ। तो इस तरीके से ये देखो उ उ साउंड है ये। तो ये ये अच्छा वर्ड है, जैसे हम पूछा जाने वाला शब्द है ये। जैसे हम टूर बोल देते हैं जनरली, हम जैसे हिंदी में बात करते हैं हम टूर बोल देते हैं। देखो सबसे बड़ी चीज़ तो क्या है कि हम हिंदी से भी तो कुछ वर्ड्स जो लाते हैं अपनी इंग्लिश बोलते समय, तो वो शब्द हमारे ज़बान पे चढ़ा हुआ होता है तो हम उसे टूर बोल देते हैं। कोई ज़्यादा वो बात नहीं है, ऐसा घबराने वाली हो जाता है ऐसा। और जनरली आ ही जाता है क्योंकि हम दो भाषाएं बोल रहे हैं तो ऐसा हो जाता है, ऐसा होना जो है वो लाजमी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखें, इसे हम बोलते हैं टूअर, इसे बोला जाता है टूअर, और ये क्या है, डूअर। और हम देखें कुछ वर्ड्स को लिख के देखते हैं तो टूअर को हम कैसे लिखेंगे, ट, ये उ, ये अ, और यहाँ लिख दिया हमने र, ये बन गया टूअर। ठीक है, यहाँ थोड़ा सा ये पतला हो गया, इसे थोड़ा सा फैला दें हैं तो ये हो जाएगा टूअर। और ये क्या है, शुअर। तो शुअर श, और फिर क्या है, ये उ और ये अ, और इस तरीके से ये बन गया शुअर। और नेक्स्ट क्या है आपका, क्रूअल। तो क्रूअल को कैसे लिखेंगे, ये क और ये र एंड then उ then a and then ल, ये बन गया क्रूअल, बिल्कुल इजी। और ये क्या है, पुअर। तो पुअर कैसे लिखा जाएगा, प उ अ, और ये र यहाँ आ जाएगा लास्ट में, और ये बन गया पुअर। तो आपने देखा, आपने आई किया और उसके बाद आपने आऊ भी कर लिया, और उसके बाद जो है हमने उ का जो है वो भी pronunciation देख लिया, और ये ई भी हम कर चुके हैं। तो चार तो हम कर चुके हैं, चार और बचे हैं, अभी कर लेते हैं। देखो आगे बढ़ते हैं। ये क्या है, ये है बॉय, और ये क्या है, टोई, टोई सॉरी, ये है टोई, ये है जोई, ये है बोई। क्या साउंड आ रही है, ओई। ओ साउंड तो आपको पता थी है ना, और ये ओई साउंड इस तरीके से लिखी जाएगी, बस ओई। ये क्या साउंड है, ओई। तो हम बोलेंगे इसे बोई, बोई। ठीक है, जनरली हम बोई बोल देते हैं, लेकिन इसका एक्चुअल pronunciation क्या है, बॉय। तो ये है बॉय, ये है जोई, ये है टोई। तो हम ओई साउंड इसे बोलते हैं। ये देखिए, ये लिखी है यहाँ पे ओई साउंड। हम बढ़े और देखें, ये लिखा है जोई। तो जोई को कैसे लिखेंगे हम, ये है ज और फिर ओई, ये बन गया जोई। ये लो जी, हो गया ये। और फिर ये क्या है, इंजॉय है। तो इंजॉय भी कैसे लिखा जाएगा, इन जॉय, ये इंजॉय हो गया, ये इंजॉय लिखा गया। फिर ये क्या है, ऑयल है। ऑयल कैसे हो गया, ये ऑयल, ये हो गया ऑयल, और ये क्या हो गया, ये हो गया सॉइल, ये सॉइल हो गया, ये लिखा गया। बस देखो कितना इजी है। जोई है, इंजॉय है, देन ऑयल है, देन क्या है, सॉइल है। अगर बॉय लिखना होगा तो कैसे लिखूंगा, इस तरीके से बॉय लिख देंगे इसे, बॉय, बॉय, फिर then joy, then enjoy, then oil, then soil, इस तरीके से। तो हमने ये ओई भी पढ़ लिया। उसके बाद हम देखें ये है एयर, ये क्या है, एयर, एयर, ए और अ, इसका कॉम्बिनेशन है ये एयर। ये आप देखें ये यहाँ लिखा एयर, एयर, इसको क्या बोला जाता है, एयर। जैसे मुझे एयर ही लिखना होगा तो मैं बस ऐसे ही लिखूंगा, ये बन गया एयर, ये बन गया यहाँ क्या है, चेयर, और ये क्या है, देयर। और अब देखें ये यहाँ पे ये है चेयर, ये क्या है, चेयर, तो लिखें च, और फिर क्या है, एयर, ये एयर, और फिर र, ये हो गया र, ये बन गया चेयर। तो ये जो जैसे जैसे मैं बढ़ रहा हूँ ना, तो ये लास्ट में दो तीन चीज़ें थोड़ी सी याद रखने वाली है ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। बाकी तो बिल्कुल अब जो ये, ये लास्ट की चीज़ें रह गई वही थोड़ी सी है जो आपको परेशान कर सकती है, उसे बस याद रख लेना अच्छे से। ये है चेयर, और ये क्या है, वेयर। तो वेयर कैसे लिखेंगे, ये लो जी वेयर। एक एग्जाम्पल याद कर लोगे ना तो आपको साउंड पता चल जाएगी। ये चेयर का एग्जाम्पल याद कर लो, एयर ही याद कर लो कि एयर आपने ऐसे लिखी थी जो एयर, इतने से आपको एयर साउंड पता चल जाती है। ये है वेयर। और ये देखो ये क्या है, ये बेयर है, ये है बेयर। बेयर जो जैसे जैसे भालू होता है ना, तो भालू को आप क्या बोलते हो कि आप बियर नहीं बोलते, बियर तो अल्कोहलिक ड्रिंक है जो बियर है, उसको तो ईयर, ईयर साउंड आएगा। वो बियर तो कैसे हुई, वो बियर तो ये हुई बियर, ये अल्कोहलिक ड्रिंक जो है ये इसको ऐसे लिखा जाता है बियर। और ये क्या है, ये तो बेयर है, बेयर। एक तो सहन करने को हम बेयर बोल देते हैं, एक जो भालू है उसको भी हम क्या बोल देते हैं, बेयर बोल देते हैं। तो लिखेंगे कैसे, इस तरीके से लिखेंगे जी, ये ऐसे, ये बन गया बेयर। तो देखो कितने वर्ड्स नए भी मिल रहे हैं आपको, थोड़ा थोड़ा आपको पता लग रहा है कि किस वर्ड को कैसे बोलना है। इसे बोलेंगे हम बेयर, और ये जो है ये बियर है, ये ड्रिंक है, और ये क्या है, ये है बेयर। जैसे हम बोलते हैं मैं ये आ, सहन नहीं करूँगा, हम बोलते हैं I won't bear this, I won't bear this, तो आई वोंट बेयर, बेयर बोलते हैं। और ये हेयर है, तो हेयर कैसे लिखेंगे, इस तरीके से हेयर लिख देंगे।
ठीक है, तो हियर और हेयर में भी तो अंतर हो गया ना। वो एच ई आर ई जो था वो क्या था, वो हियर था, और ये क्या है, ये है हेयर, इसे हम हेयर कहते हैं। तो आप देखें बहुत सी चीज़ें तो आप कर चुके हैं, आपने ये भी कर लिया ईयर, आपने उ भी कर लिया, ये एयर भी कर लिया, आई भी कर लिया, आऊ भी कर लिया है और ओई भी कर लिया है। अब ये दो जो है वो रह गए। ठीक है, एयर का ध्यान रह जाएगा आपको, एयर सिंपल एयर याद कर लें इस तरीके से कि आप सोच लो भाई ये एयर चली और सब कुछ उल्टा सीधा हो गया है ना, ये देखो उल्टा सीधा ही तो हुआ है, तो सब कुछ उल्टा सीधा हो गया, एयर से याद रह जाएगा। अब हम आगे बढ़ें और देखते हैं ये, ये जैसे हम आ, हिंदी में जो हम गेट बोलते हैं, वेट बोलते हैं, जो ए ए की मात्रा जो होती है वो जनरली इंग्लिश में उसे थोड़ा सा ऐसे बोला जाता है ए। जैसे हम गेट बोलते हैं, जो इंग्लिश पीपल है वो क्या बोलते हैं, गेट, तो ए, वो हम ए बोलते हैं, वो ए बोलते हैं, तो इस तरीके से कुछ हो जाता है, ये ए हो जाता है। तो ये हमारा ए है, उनका ए है, उनका क्या है, ए है। तो they will speak it gate, वो बोलेंगे gate, open the gate, open the gate, please wait, please wait. हम लोग जनरली बोलते थे प्लीज़ वेट, है ना, और वैसे जो एक्चुअल जो है बोला जाता है उसे वेट बोला जाता है। तो ये है वेट, ये है रेट, ये है गेट। तो ए साउंड है, ये कौन सी साउंड है, ए। तो जैसे हम इस तरीके से हिंदी में ये ए होता है, वो इंग्लिश में जो है वो इस तरीके से बोलते हैं, ए ही बोला जाता है। तो हम सिंबल भी समझ गए इसका। यहाँ देखो ये क्या लिखा है, लेट। तो हम लेट कैसे लिखेंगे, इस तरीके से लेट। और ये क्या है, ग्रेट, ग्रेट, ये बन गया भाई ग्रेट। और ये क्या है, हेट, ये बन गया हेट। और ये है क्रेन, ये हो गया क्र ए न, क्रेन। ये crane, hate, great and then late. बिल्कुल इजी है, बस आपको ये ध्यान रखना है ए ए ही है। और ओ क्या होगा, औ होगा। जैसे हमारे हम हिंदी में बोलते हैं ए आई ओ औ, तो वो एक थोड़ा सा आगे चल रहे हैं। जैसे ओ औ, तो हम ओल्ड बोलेंगे, वो बोलेंगे आउल्ड, आउल्ड। जैसे हम नेक्स्ट देखते हैं यहाँ इस तरीके से, ये है ओल्ड, हम बोलते हैं ओल्ड, वो बोलते हैं आउल्ड। तो आउल्ड औ क्या हुआ, औ तो ये साइन हुआ औ, तो ये है ओल्ड, तो इन्होंने बोला ओल्ड। हमने बोला गोल्ड, उन्होंने बोला गोल्ड। तो एक्चुअल में ये जो इंग्लिश pronunciation है वो तो क्या है, औ है, वो क्या है, औ है। तो हम इसे बोलेंगे old, gold and then bold. और देखें कि कुछ वर्ड्स हम करके देखते हैं, इसे कैसे बोलोगे, हाउल्ड। तो हाउल्ड कैसे लिखोगे, ये है भाई ये हाउल्ड, ये बन गया हाउल्ड। ये क्या है, हम पोल बोलते हैं लेकिन एक्चुअल pronunciation इसका होगा pole. And then this is gout, ये है गोट और ये है he told me, he told me, he told me. तो इस तरीके से आपके ये 44 सिंबल्स जो हैं, मीन्स Part 1 जो हम बेसिक सिंबल्स करना चाहते थे वो ख़त्म हो गए हैं और आपको बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। आपको पता है 26 लेटर्स हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट में। कितने लेटर्स हैं? 26 लेटर्स हैं। और कितनी साउंड्स वो दे रहे हैं? वो साउंड्स दे रहे हैं 44 साउंड्स। तो Vowel Sounds कितनी हैं? Vowel Sounds हैं 20। Consonant sounds कितनी हैं? Consonant sounds हैं 24। और वाउल्स को भी हमने क्या किया, दो पार्ट्स में डिवाइड किया। मोनोफ्थोंग्स जो सिंगल Vowel Sounds है वो कितनी है? वो है 12। और जो डिफ्थोंग्स हैं, जो डबल Vowel Sounds है, वो कितनी है? वो है 8। तो पूरा का पूरा 44 साउंड्स का ये सेट हम कंप्लीट कर चुके हैं और आपको बहुत से नए वर्ड्स भी इसमें मिले होंगे। अब कुछ थियरी पार्ट हम लोग करेंगे। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत से पार्ट्स पूछे जाते हैं ताकि हम एग्ज़ाम में कोई भी क्वेश्चन गलत ना करें। तो हम सेकंड पार्ट में पूरा थियरी पार्ट करने वाले हैं। आपने अगर इसे अच्छे से देख ली है तो हम सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ेंगे। आप सेकंड पार्ट को भी एंजॉय कीजिए। Thank you and have a wonderful day.